गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु अपने गोविंद दियो बताए। गुरु पूर्णिमा की लाख लाख बधाई आप सभी को यार। हमारे सबसे पहले गुरु होते हैं हमारे माता पिता। होप आप सबने अपने माता पिता को गुरु पूर्णिमा की बधाई दी होगी, उनको गुरु पूर्णिमा विश किया होगा, राइट। बहुत सारे सुबह से मैसेजेस आए हैं, पूरा का पूरा इनबॉक्स फुल है गुरु पूर्णिमा की बधाइयों से। होप मैं आप लोगों की ज़िंदगी में इतनी सी भी रोशनी डाल पा रहा हूँ अपने नॉलेज के ज़रिए। यार मेरे ना, जब मैं बहुत छोटा था तो जो भी मुझे पता होता था ना, मेरे फादर मुझे कहते थे कि बेटा अपनी ना नॉलेज को स्प्रेड किया करो, जो भी तुम्हें पता है उसको लोगों को बताओ, बांटा करो, इससे क्या होगा तुम्हारी नॉलेज और इंक्रीज होगी और भी बढ़ेंगी। तो वो सिलसिला मैं बचपन से लेके अभी तक चलाता आ रहा हूँ। मुझे जो भी पता होता है मैं कोशिश करता हूँ कि उसको आगे तक पास आउट करूँ। इस वीडियो में एक बहुत ही अहम, बहुत ही उम्दा सीख देने वाला हूँ मैं। आज इस वीडियो को सीख ही कहूँगा सभी नए ट्रेडर्स के लिए। ये क्यों कर रहा हूँ मैं, ये वीडियो मैं बनाता नहीं, बट मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि इतने सारे विशेष आए ना, इतने सारे विशेष आए कि बहुत अच्छा लगा मुझे। तो अभी इस वीडियो में क्या है, एक बिल्कुल बिगिनर ट्रेडर्स की मैं एक सीरीज़ चलाना चाह रहा हूँ। कल मैंने एक वीडियो डाला था कि कितना टाइम लगेगा एक ट्रेडर बनने में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है, आई बटन पे मैंने डाल दिया, देख लीजिए। एंड आज का वीडियो जो है भैया, एक नया ट्रेडर ना मार्केट में आता है, मैंने जो प्रॉब्लम्स पकड़ी हैं, जब तक प्रॉब्लम्स ना पकड़ी जाएं तब तक उसका हल नहीं मिलेगा। और मैंने जो प्रॉब्लम पकड़ी है, एक नया ट्रेडर जब मार्केट में आता है ना, वो आते ही ऑप्शन में कॉल और पुट में घुस जाता है। तो आज की वीडियो में मैं यही बताने वाला हूं कि क्या कॉल या पुट में ट्रेड करना स्टार्टिंग में सही है। चलो, आपने बहुत जगह सुन लिया होगा, नहीं नहीं सही नहीं है, स्टॉक से स्टार्ट करो। बट जिनको कॉल और पुट की लत लग चुकी है, हम्म, जिनको किसी भी नशे की लत लग जाती है, उस नशे को कैसे छुड़वाया जाए? कॉल या पुट ना करे तो मज़ा नहीं आता है, बिल्कुल अच्छा ही नहीं लगता। पता होते हुए भी लॉस हो जाएगा। रोज कॉल और पुट, कॉल और पुट ऑप्शंस में ओटीएम्स बाय कर रहे हैं, ट्रेड करते हुए चले जा रहे हैं। सबसे पहले बहुत ही ज़्यादा रिस्की है ऑप्शन अगर हमें इसकी सही जानकारी नहीं है।
बहुत सारे स्क्रीनशॉट्स, बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट, बहुत बड़ी बड़ी हस्तियाँ एडवर्टाइजमेंट करने लग गई हैं अब तो। आ, अगर मैं बात करूँ टिप्स वगैरह की, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। मैं तो हैरान हूँ कि चंद पैसों के लिए ऐसा नहीं करना चाहिए। अभी अगर हम बात करें कॉल या पुट को छोड़ने के लिए, आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि क्या एक्चुअल में आप ट्रेडर बनना चाह रहे हो या सिर्फ और सिर्फ अपने नशे को पूरा करने के लिए, अपने आप को, अपने दिमाग को एक रिलैक्सेशन देने के लिए आप ट्रेड कर रहे हो। अगर आप एक्चुअल में ट्रेडर बनना चाहते हो तो अगर आपको मार्केट नहीं आता है, यानी कि आपको कॉल और पुट ऑप्शंस में ट्रेड करना नहीं आता है, आपकी एक्यूरेसी हाई नहीं है। यार ऑप्शन में ट्रेड करने के लिए ना हाई एक्यूरेसी की ज़रूरत है। अगर आपकी एक्यूरेसी हाई नहीं है तो आपको अभी के अभी ऑप्शंस को अवॉइड करना है। कैसे अवॉइड होंगे? स्लो एंड स्टेडी। जो आप अगर आप चार लॉट से कर रहे हो उसको एक लॉट पे ले आओ, एक लॉट से स्लो स्लो अपने डेली ट्रेडिंग में स्टॉक्स को ऐड करो, उसको वॉच करना शुरू करो। स्टॉक्स का मतलब मैं एक वीडियो का लिंक दे रहा हूँ, जिसको इस कैश में कैसे ट्रेड करना है नहीं पता है, इस वीडियो को आप चेक कीजिए और देखिए कि कैश में कैसे ट्रेडिंग करना है, है ना। जैसे आज हमने रिलायंस में ट्रेड किया, आज हमने टीसीएस में ट्रेड किया, टीसीएस का भी कॉल पुट ले लिया, रिलायंस का भी कॉल पुट ले लिया। नहीं, अगर आपको ऑप्शंस, आपका रिस्क मैनेजमेंट सही नहीं है, आपका एक्यूरेसी सही नहीं है, तो आपको उसके कैश में एक एक शेयर्स उठा उठा के उसमें ट्रेड करना है। मतलब दो शेयर ले लिया, दस शेयर ले लिया, पंद्रह शेयर ले लिया। जब आप वॉच करोगे ना, आप कैलकुलेशंस लगाओगे तो आपको कहीं ना कहीं कोने में इंटरेस्ट आएगा। लेकिन जब आप उसको वॉच ही नहीं करोगे, आप बस bank Nifty bank Nifty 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 करते रहोगे तो नहीं बात बनेगी। तो अभी आपको कल से करना क्या है, आपको जिस तरह से आप अपना निफ्टी बैंक निफ्टी एनालाइज करते हो, एग्जैक्टली दो तीन स्टॉक्स को भी एनालाइज करो, वॉच लिस्ट में ऐड करो, उन पे लेवल्स लगाओ, मार्क करो और देखो कि आपका लेवल वर्क कर रहा है। अगर वर्क कर रहा है, एग्जाम्पल लो कि मैंने हंड्रेड क्वांटिटी शेयर लिया अपने कैपिटल के अकॉर्डिंग। ऐसा मत करना किसी ने लाख क्वांटिटी ले लिया, पैसा अकाउंट में दस दस हज़ार ही पड़ा है। आपके पास पैसे कितने पड़े हैं, मान लीजिए किसी के अकाउंट में पचास हज़ार रुपये पड़ा है, उनको क्या करना है, उनको आ, अपने आप से एग्जाम्पल ले लेना है कि मैंने भाई हंड्रेड क्वांटिटी रिलायंस उठा लिया था, हंड्रेड क्वांटिटी उठाया, दस रुपये का मेरा स्टॉप लॉस था, जाने के लिए हज़ार थे, तीस रुपये का मुझे प्रॉफिट हुआ है, यानी कि थर्टी रुपीज़, यानी कि मेरे को तीन हज़ार का प्रॉफिट हुआ है। ये आपको कंटिन्यू कम से कम वन मंथ तक डेली दो से तीन स्टॉक्स निकालने हैं, उन पे प्रैक्टिस करना है। अगर हो सके तो दो चार दस स्टॉक्स में ट्रेड भी कर लेना है। बहुत कम Brokerage लगेगा। अगर आप Edelweiss में अकाउंट ओपन किए हुए हो तो वहाँ पे बिल्कुल कैलकुलेटिव Brokerage लगती है। नहीं है आपका अकाउंट, डिस्क्रिप्शन में लिंक अकाउंट ओपन कर लीजिए। मतलब अगर आप, मैं कह रहा हूँ, अगर आपने हंड्रेड शेयर में ट्रेड किया ना तो मैक्सिमम आपको दस से बारह रुपये टैक्स टूक्स मिला के सारा Brokerage लगेगा या पंद्रह रुपये लग जाएगा। जितना कम Brokerage, जितना कम आपका क्वांटिटी होगा उतना कम आपको Brokerage पे करना पड़ेगा, राइट। तो स्टॉक्स के तरफ थोड़ा सा झुकाव बढ़ाइए। जब आपकी एक्यूरेसी हाई हो जाए, जब आपको रिस्क मैनेजमेंट सही हो जाए आपका, जब आपको बिग प्रॉफिट लेने का, बिग प्रॉफिट बुक करने का आदत पड़ जाए, देन आप क्या करोगे, जब आपको बिग प्रॉफिट लेने का आदत पड़ जाएगा तब आप ऑप्शंस में थोड़ा सा शिफ्ट करोगे सिंगल सिंगल लॉट से। स्टार्टिंग में ऑप्शन यार मीठा जहर है, मैं बार बार कहता हूँ, बहुत सारे लोगों के कमेंट आ जाएंगे सर अगर एक्यूरेसी सही है, अगर मुझे आता तो मैं कर सकता हूँ। बिल्कुल कर सकते हैं। ये वीडियो मैं उनके लिए बना रहा हूँ जो अभी तक लॉस में ले रहे हैं, आपको पता भी नहीं लग रहा है, आपको लग रहा है कि आपको ऑप्शंस आता है लेकिन आप प्रॉफिटेबल नहीं है। क्या मैं सही बोल रहा हूँ? ये बात मेरी सही है? कमेंट करके बताइए कि आपको लग रहा है आपको सब कुछ आता है लेकिन फिर भी आप प्रॉफिटेबल नहीं है। It mean कि आप अपने दिल को तसल्ली दे रहे हो, आपके दिमाग में आप सिर्फ ये ढुकाना चाह रहे हो, डालना चाह रहे हो कि भाई मुझे सब आता है, लेकिन एक्चुअल में पता नहीं है। आपका एक्यूरेसी सही नहीं हो पा रहा है, आपका रिस्क मैनेजमेंट सही नहीं है, आपकी साइकोलॉजी दुरुस्त नहीं है, राइट। तो यहाँ पे मेन प्रॉब्लम यही है, हम अपने आप को बेवकूफ़ बनाते हैं, हम अपने आप को झूठ बोलते हैं अपने आप से। अगर आप लॉस मेकिंग हो कर रहे हो, अगर आप लॉस मेक कर रहे हो तो सबसे पहले कितना टाइम लगेगा, वहाँ पे दो चार छः वाला रूल फॉलो कीजिए। अगर दो चार छः वाला रूल आपने फॉलो करना शुरू कर दिया तो आपको सही हो जाएगा, सारा कुछ सही हो जाएगा। और साथ में थोड़ा सा कैश के तरफ झुकाव डालिए। होप करता हूँ ये चीज़ें आपको सही लगी हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, औरों के साथ शेयर कीजिएगा। थैंक यू यार, thanks for watching this video.